दोस्तो, Hero 2 Willer Company ने एक बार फिर से Hero Destiny स्कूटर को निउ UN 125CC इंजिन के साथ इंडियन मार्केट में लॉंच किया है ये स्कूटर अब Hero Destiny Prime के नाम से जाना जाएगा कंपनी ने इस स्कूटर में कुछ निउ अअब्डेट और चेंजिस किया है तो आप इस scooter की तरफ जा सकते है Hero Destiny scooter का इस new model के कर बात की जाए तो company ने scooter का looks and body design में कुछ खास update and changes नहीं किया है scooter आपको same old looks and body design में देखनों को मिल जाता है 2023 की इस new model के लिए company ने 3 new color option को launch किया है यहाँ पर आपको scooter silver white, nexus blue and noble red color combination में देखनों को मिलता है दोस्तों यहाँ पर scooter की features and specifications की कर बात की जाए तो scooter में halogen DC headlam को continue किया गया है scooter में आपको semi digital meter console देखनों को मिल जाता है जहाँ पर scooter की सारे important notification को आप access कर सकते है अब दोस्तों scooter की engineer performance की कर बात की जाए तो scooter में main update किया गया है scooter की engine में scooter में अब आपको new 125cc air cooled SI engine देखनों को मिलेगा जो की 9 BHP power and 10.36 Nm torque provide खरवाए गया है scooter में आपको new BS6 stage 2 engine norms को लागो कर दिया गया है जो की E20 fuel और flex fuel compatible है mileage के अगर बात की जाए तो company के मताबिक scooter में mileage अब आपको जादा देखनों को मिलेगा BS6 stage 2 engine होने के बज़े से दोस्तो scooter की बाकी specifications and features के अगर बात की जाए यानि की scooter का wheels, tires, braking system, dimensions के अगर बात की जाए तो सब कुछ यहाँ पर आपको same देखनों को मिलता है old model की तरह ही scooter का seat height के अगर बात की जाए hero destiny prime scooter का new x showroom price है 73,378 रुपीस जो की आप 87,500 रुपीस तक on road price पे करके खरीच सकते है daily showroom की इसाब scooter का यह new model आपको 2-3 हबते के अंदर अपनी नजदी की hero showroom में देखनों को मिल जाएगा आप लोग चाहे तो खरीदने के लिए देख सकते है याद रखेगा दोस्तों scooter के body में आपको E20 का sticker देखनों को मिलेगा जिससे के पता चलेगा कि यह scooter VS6 stage 2 engine norms वाला scooter है दोस्तों वीडियो अगर informative लगे तो वीडियो को like करे, share करे और चैनल को ज़रूर subscribe करे